उन्नीस्वी सदी का भारत, जब देश ब्रिटिस सामरज्य का हिस्सा था। गुलामी की प्रतारणा और विदेशी हुकूमत के शासन में देश, सामाजिक, आर्थिक, राजनैतिक, धार्मिक तथा शैक्षनिक शित्र में राष्ट्री पुनरजागरन के दौर से गुजर रहा था। इस समय देश के अनेक सपूत ब्रिटिश हुकूमत से देश को मुक्त कराने में अपना सर्वस्व लगाय हुए थे और साथ ही एक खुशाल भारत वर्ष का सपना संजो रहे थे। देश के इनही महान सपूतों में से एक थे पंडित मदन मोहन मालविये। महामना कई मायनों में अनन्य थे। विशाल और बहु आयामी व्यक्तित्तों के धनी मालविये जी एक महान समाज सुधारक, निर्भीक स्वतंदरता सैनानी, कुशल राजनेता और आडंबर रहित धर्म परायन व्यक्ति थे। किन्तु इन सबसे उपर थी उनकी दूरदर्शिता। एक खुशाल उन्नत देश की इस्थापना के लिए महामना का इस पच्ट मत्था की देश के नौजवानों को श्रिष्ट उच्च शिक्षा हासिल होनी चाहिए। यद्यपी देश में उच्च शिक्षा की नीव 1857 में ही पढ़ चुकी थी जब बंबई, कलगत्ता और मद्रास में विश्व विद्यालेयों की इस्थापना की गई। किन्तु उस समय के सभी विश्व विद्यालेय ब्रिटिश शिक्षा पद्धती का अनुसरन कर रहे थे। और पाश्चात्य शिक्षा पद्धतीयों का सोहार्थ पुण सम्मिलन हो। जहां से निकला च्छात्र ज्यान के शितिस पर वैश्विक होते हुए भी अपनी जड़ों से चुड़ा हूँ। वर्ष 1904 मालवी जी के इस विचार को मुर्थ रूप मिलना प्रारंभ हुआ। जब महराजा बनारस की अध्यक्षता में धर्म और संस्कृती की नगरी काशी में बनारस हिंदू विश्विद्याले की स्थापना का प्रस्ताव पारित किया गया। मालवी जी ने इस महान यग्य की पूर्थी हे तु एक कावन रुपय का पहला दान अपने पिता से ग्रहन किया। मालवी जी के सत प्रयासों को दो व्यक्तियों का महत्यकून सहयूग मिला। श्रीमती एनिबैसें तथा महराजा दरभंगा। दोनों ने ततकालीन ब्रिटिश सरकार से रॉयल चार्टर के तहर हिंदू विश्व विद्याले की इस्थापना की मालवी जी की मांग का समर्थन किया। श्रीमती एनिबैसेंट ने 1891 से संचालित सेंटरल हिंदू कॉलेज को काशी हिंदू विश्व विद्याले को सौप दिया। चार फरवरी 1916 दिवस बसंत पंचमी मालवी जी का स्वपन सापकार हुआ जब हजारों लोगों की उपस्तिती में वाइस राय लार्ड होर्डिंग ने काशी हिंदू विश्व विद्याले की नीव रखी। रियासतों के राजाओं से लेकर आमादमी तक, उद्ध्योग पतियों से लेकर ग्रामिन क्रिशक तक, संपून देश से आर्थिक सहयोग लेकर मालवी जी ने इस महान परिसर का निर्माण किया। लगबग 1360 एकर के विशाल भूभाग पर फैला यह विश्व विद्याले वास्तु शिल्प का एक बहतरीन नमूना है। विश्व विद्याले का अभिन्यास एक उगते सूर्य के समान है। भारतिय दर्शन के अनुसार उगता सूर्य ज्यान के फैलते प्रकाश का धोतक है। मुख्य द्वार सिंग द्वार से प्रवेश करने के साथ ही यहां का परियावरण मन को आकर्शित करने लगता है। सूनी योजित स्वच्छ सडकें, सडक के दौनों किनारे व्रक्षों की कतार, कहीं फूल से लदी लताएं और जाडियां तो कहीं मौसमीर फलों से लदे व्रिक्ष। और इन सभी के बीच से छागते, पुराने तथा नए इस्थापत्य के प्रतीक, विभिन्न भवन और इमार थे। शिक्षा से चरित्र निर्माण और बहतर नागरिक बनाने के मालवी जी के विचारों के अनुरूप यह विश्व विद्याले दुनिया का संभवत है, अकेला विश्व विद्याले है, जहां नर्सरी और प्राइमरी से लेकर पीच्डी और पोस्ट डॉक्टोरल तक की शिक उपलब्द है, इस अनूठे विश्व विद्याले में एक ही परिसर के भीतर, तीन महत्वकून संस्थान, पंधरा संकाय, 119 विभाग, एक कॉलेज तथा अनेक अंतर विश्यक केंद्र हैं, विश्व विद्याले से संबद्ध है वारानसी में संचालित, चार महा विद्या आधुनिक चिकित्सा और भारतिय चिकित्सा पद्धती आयुरवेद, दौनों चिकित्सा पद्धतियों के अध्ययन और अनुसंधान का किंद्र है चिकित्सा विज्यान संस्थान, चिकित्सा विज्यान संस्थान में तीन संकाय, आधुनिक चिकित्सा संकाय, सरसुंदरलाल अस्पताल आधुनिक चिकित्सा की समस्त सुविधाओं से युक्त यह अस्पताल देश के बड़े भूभाग की स्वास्त संबंदी आवशक्ताओं को पूरा करता है अस्पताल में उपलब्द नवीन सुविधाओं में ट्रॉमा सेंटर भी जुड़ गया है क्रिशी विज्ञान संस्थान अपने ग्यारहवे भागों के साथ देश के क्रिशी शित्र में अध्ययन तथा अनुसंधान में अतुरनी ये योगदान दे रहा है आधुनिक समय के यक्षप्रश्ण परियावरन प्रदूशन और स्वापूशित विकास को ध्यान में रखकर परियावरन तथा सतत विकास संस्थान की स्थापना की गई है एक अन्य संस्थान भारतिय प्रोध्योगी की संस्थान स्वतंत्र और स्वायत संस्थान होने के पश्चात भी अनेक रूपों में काशी हिंदु विश्व विद्याले से संबद है इंसंस्थानों के अतिरिक्त विभिन संकाय ज्यान के विभिन प्रारूपों के अध्ययन के केंद्र है 21 विभागों तथा 5 अंतर विश्यक केंद्रों के साथ कला संकाय विश्व विध्याले का सबसे बड़ा संकाय है मानव के सामाजिक जीवन के अध्ययन के अवसर उपलब्द कराता है सामाजिक विज्ञान संकाय यहां पाँच परंपरागत विभागों के अतिरिक पाँच केंद्र कारियरत हैं वित्त, व्यापार एवं मानिज्य पर अध्ययन के लिए वानिज्य संकाय तथा प्रभंद संकाय है मानव जीवन के कलापक्ष के अध्यायन हेतु, द्रिश्य कला संकाय, संगीप एवं मंच कला संकाय कारेरत है काशी हिंदु विश्व विध्याले का विधी संकाय, कानून, मानवाधिकार और राष्ट्रिय तथा अंतर्राष्ट्रिय विधी के अध्ययन का प्रमुक केंद्र है शिक्षकों के शिक्षन प्रशिक्षन, शिक्षन की नवीन पद्धतियों तथा मुल्य आधारित शिक्षा के अध्ययन का स्थल है शिक्षा संगाई आधनिक विज्ञान की लगबग सभी शाखाओं के अध्यायन की स्थली है काशी हिंदू विश्विद्याले का विज्ञान संकाय 15 विभाग तथा 6 केंद्रों को संचालित करते हुए विज्ञान संकाय का इस्थान देश के अग्रणी विज्ञान अध्यायन संस्थानों में है प्राचीन धर्मशास्त्रों, अध्याक्मिक ग्रंथूं तथा संस्कृत भाषा और साहित्य के अध्यायन हे तू संस्कृत, विद्या, धर्म, विज्ञान, संकाय का गठन मालवी जी के विचारों के अनुरूप किया गया था महिला शिक्षा पर महामना का अक्टिधिक जोड था और उनके इनी विचारों के अनुरूप महिला महाविद्याले की इस्थापना की गई विश्व विद्याले का एक और परिसर मिर्जापुर जीले में बरकच्छा में इस्थित है दक्षिल परिसर की इस्थापना का उद्देशिव प्रदेश के पिछडे शेत्र में नौजवानों, महिलाओं और समाज के कमजोर वर्ग के लोगों के लिए शिक्षा तथा प्रशिक्षन के अवसर उपलब्द कराना है विश्व विद्याले के वातावरण में विज्ञान, कला और दर्शन के अनूठे सम्मिलन का अप्रतिन उधारण है यहां का कुलगी यह देश के महान वैज्ञाने डॉक्टर शांती स्वरूत भटनागर के कवी रिदय से प्रस्पुटिर रचना है काशी हिंदो विश्व विद्याले को एशिया के सबसे बड़े आवासी विश्व विद्याले होने का कौरव भी प्राप्त है विश्व विद्याले में देश भर से तथा लगबग 40 देशों के 30,000 से अधिक छत्र नामांकित है परिसर के भीतर अध्यापकों तथा कर्मचारियों के लिए लगबग 1400 वाटर्स हैं बाहर से आए अतीथियों के लिए अतीथी ग्रह है विश्व विद्याले में 80 चत्र वास हैं जिन में लगबग 15,000 से अधिक चत्र निवास करते हैं विदेशी चत्रों के लिए सुविधायुक अंतराष्ट्री होस्टल तथा अंतराष्ट्री फ्लैट्स की व्यवस्था है चत्र वासों में सुरक्षा, इंटरनेट तथा मॉड्यूलर किचन के रूप में आधुनिक सुविधाएं उपलब्द हैं स्वस्थ मन और स्वस्थ तन के विकास के लिए चत्र वासों के सामने हैं खेल के विशाल मैदान जहां विभिन्न खेलों की अत्याधुनिक सुविधाएं उपलब्द हैं शारिरिक सौष्टव के लिए आधुनिक मशीनों से युक्त जिम की सुविधा है तो मन की एकागरता के लिए विश्व विद्याले में योग केंदर भी कारिरत है किसी भी उच्चे शिक्षन संस्थान की श्रिष्टता का एक मापदंड है पुस्तकाले काशी हिंदू विश्व विद्याले के पुस्तकाले में पनरह लाग से अधिक पुस्तकों की उपलब्दता है इसके अतरिक्त यहां 13,000 ऑनलाइन जर्नल, 50,000 ई-पुस्तकें, डेटाबेस तथा अनेक दुरलब डिजीटल पांडूलिपियां उपलब्द है केंद्रिय पुस्तकाले के अतरिक्त, विभिन्न संकाय तथा विभागों में पुस्तकाले की एक लंबी श्रंखला है आधुनिक समय के अनुरूप, विश्व विद्याले में साइबर लाइब्रेरी भी है, जिसमें 400 चात्रों के बैठने की सुविधा है चात्रों के स्वास्थय संबंदी आवशक्ताओं के लिए चात्र स्वास्थय संकुल है यहाँ चात्रों को डॉक्टरों के द्वारा उचित स्वास्थय परामर्ष के अतिरिक मुफ्त दवा उपलब्द कराई जाती है चात्र स्वास्त संकुल में रोग निदान की मूलभूत सुविधाएं भी उपलब्द हैं। आवशत्तान रूप सरसुंदरलाल अस्पताल के रोग निदान और स्वास्ते परामर्ज संबंदी सुविधाएं भी चात्रों को नहिशुल्क प्रदान की जाती है। छत्रों के सरवांगीन विकास के लिए विश्व विद्याले में अनेक केंद्र कारिरत हैं। विश्व विद्याले परवता रोहन केंद्र, साहस और रोमांज से भरपूर, परवता रोहन तथा साहसिक खेलों का प्रशिक्षन प्रदान करता है। विश्व विध्याले में रोजगार तथा मार्गदर्शन ब्यूरो कारिरत है जो छात्रों को बहतर रोजगार के लिए मार्गदर्शन देता है प्लेस्मेंट सेल, विभिन कंपनियों, संस्थानों और उद्योग प्रतिष्ठानों द्वारा केमपस चैन हेतु सुविधाय उपलब्द कराता है राश्ट्रिय सेवा योजना द्वारा छत्रों में देश सेवा तथा सामाजिक सरोकारों के प्रती जागरती पैदा की जाती है राश्ट्रिय कैडिट को छत्रों में अनुशासन तथा देश भक्ती के जज़बे को पोशित करता है अर्ड वाई लर्ड अर्थात अध्ययन के साथ आजीवी का इस कारिक्रम के तहट आर्थिक रूप से कमजोर छट्रों को अंशकालिक रोजगार उपलब्द कराया जाता है परिसर में बने च्छात्रावासों से बाहर शहर में निवास करने वाले च्छात्रों के सांस्कृतिक उन्नयन का किंद्र है सिटी बेली गेसी आध्ययन अध्यापन के अतिरिक विश्व विद्याले में छात्रों की अनेक खेल्खुद तथा सांस्क्रतिक प्रत्योगिताओं और गतिविधियों का संचालन किया जाता है प्रतिवर्ष यहां वार्षिक सांस्कृतिक कारिक्रम इसपंदन का आयोजन होता है जहां छात्रों के भीतर छुपी, कला, संगी और नृत्तिकी प्रतिभा को उचित, मंच मिलता है परिसर में समय समय पर होने वाले कलाप्रदर्शनी, गीत संगीत कारिक्रम, मेले और उत्सव इसे जीवन्त बनाई रखते हैं प्रतिवर्ष आयोजित होने वाले विश्व विद्यालय के समा वर्तन समारों में छत्रों को देश की महान विभूतियों से दिक्षांत भाषन सुनने का अवसर मिलता है परिसर के केंद्र में इस्थित है आध्यात्मिक्ता का प्रती, भगवान विश्वनात का मंदिर सपेट संग्वर्वर से बने इस भव्य मंदिर का निर्माण स्वयम मालुविय जी की इच्छानुसार हुआ था विद्यार्थियों में कर्म योग की शिक्षा देने हे तू मालुविय भवन में गीता प्रवचन का आयोजन किया जाता है छात्रों में सदाचार और श्रिष्ट नैतिक आचरण के समवर्धन हेतू मालुविय मुल्य अनुशीलन केंद्र की इस्थापना की गई है राय कृष्णदास द्वरा इस्थापित भारत कलाभवन दुरलप एवं प्राचीन कलाकृतियों का संग्रालय है अपनी 13 वीथी काउं मैं संग्रालय देश की प्राचीन और अन्मोल धरोहरों को संजोय हुए है काशी हिंदू विश्वविद्यालय संभवत है अकेला विश्वविद्यालय है जिसके पास माइक्रो एयरक्राप्ट है इतने विशाल और विस्त्रित परिसर की सुरक्षा व्यवस्था की जिम्मेदारी है काशी हिंदू विश्विद्यालय के प्राप्टोरियल बोर्ड की यहां के जवान सुरक्षा में 24 घंटे मुस्तैब और चौकस रहते हैं कुलपती के रूप में देश के महाशिक्षाविदों तथा प्रशासकों के नित्रित्तु में विश्व विद्यालय निरंतर प्रगती की नई उचाईयों को जूता हुआ अपनी इस थापना के सौवे वर्ष में प्रवीश कर रहा है वर्थमान में विश्व विद्यालय के कुशल में त्रित्तु के गुरुत्तर दाइत्तु का सफलता पुर्वक निर्वाहन कर रहे हैं प्रसित्ध शिक्षाविद प्रोफेसर गिरिश चंद्र त्रिपाठी प्रिय विद्यार्थी मित्रो काशी हिंदू विश्व विद्यालय पूद्ज महामना की तपस्थली, कर्म भूमी एवं हम सब के लिए शद्धा का स्थान रहा है सव वर्षों की अपनी सुदीर घिवन यात्रा में इस विश्व विद्यालय ने अपने महनिय योगदान के आधार पर पूरे विश्व में अपनी अप्रतिम छवी यूँ उपस्थिती दर्ज कराने में सफलता प्राप्त की है यही वाविश्व विद्यालय है जो अपने विद्यार्थियों के शैक्षनिक उन्नैन के साथ साथ उनमें नैतिक्ता उम्चरित्र निर्मा अपना प्रमुख उद्देश मानता रहा है 21. शताब्दी के इस दोर में जब भारत पूरे विश्व मंच पर अपनी अलग पहचान बनाने के लिए कदम बढ़ा रहा है उस समय इस विश्विद्याले का विद्यार्थी होने के नाते हमारी घूमिका अपने आप महतुपून हो जाती है प्रिय विद्यार्थी मित्रो इस विश्विद्याले का विद्यार्थी होना हमारे लिए गवरों का विशे है प्रिय चात्रों यों चात्राओं यह हमारा शताग्दी वर्ष है यह हमारे लिए एक अवसर है हम इसे विश्वमंच पर फिर से प्रतिश्ठापित करने के लिए पूरा प्रयास करेंगे मैं इस अवसर पर आप सबको हार्दिक बधाई देते हुए अपने को गौरवानमित अनुभो कर रहा हूँ भारत सरकार ने देश सेवा के महामना के अतुलनीय योगदान के प्रति राष्ट की कृतग्यता को फ्यक्त करते हुए भारत रत्न प्रदान किया मालवेजी के परिवार ने यह भारत रत्न मालवेजी की कर्म भूमी और उनके विशाल परिवार काशी हिंदू विश्व विद्याले को सौप दिया उच्चे शिक्षा के इस अनूठे किंडर का उद्देश्य महज शिक्षित करना नहीं बल्कि एक सुसंस्कृत श्रिष्ट नागरिक का निर्मान करना है यहां शिक्षा सिर्फ जीवी को पारजन का माध्यम् मात्र नहीं है वह मुल्यों और आत्म विश्वास का आधार है यहां ज़्यान का प्रसार ही नहीं ज़्यान का सुरिजन भी महत्व रगता है हम देखते हैं कि हमारा मन भी एक अच्जन आश्चर युमाइबस्तु है इसकी हमारे मन की विचार शक्ति, खलतना शक्ति, गलना शक्ति, रजना शक्ति, मृति धी बेदा हम सब को चकित करती हैं इन शक्तियों से मनश्य ने क्या-क्या दंस लिखे हैं कैसे कैसे साथ बनाएं, क्या-क्या विज्ञान निकालें, क्या-क्या विश्कार किये हैं, अफकर रहा है ये खुलाश चजी नहीं उत्पर्ण करता है मत जट ध्यापक, राम जपरी मत करबर, जूट मत भाखे, मत परधनहर, मत मत चाखे जियों मत मार, जूट मत खेले, मत परी तिया लख यही तेरो तपरी इतने भाख को हजय में साथ दोगे, तो परमात्मादी को सुख देगा, और मांदेगा, और देश का ज़ोरो करहाओ झाल